Assalamu alaikum students, my name is Noman Ahmed, I am your physics teacher. Students, today we will discuss unit number 16 and the topic is root mean square value of current. अपने पिछले लेसन में हमने देखा था कि इन आवर प्रीवियस लेसन हमने ये देखा था कि पीक वैल्यू क्या होती है और पीक टू पीक वैल्यू क्या होती है। ठीक है, what is peak value and what do you mean by peak to peak value. ठीक है, तो ज़रा मैं पीक वैल्यू को आपको रिपीट कर देता हूँ कि पीक वैल्यू क्या होती है। देखिए, अगर हमारे पास ये एक एसी साइकिल है, सपोज़ हमारे पास ये एक एसी साइकिल है, ठीक है जी। देखें, ये होती है ज़ीरो वैल्यू, मिनिमम वैल्यू, ये होती है मैक्सिमम वैल्यू, मिनिमम वैल्यू, और ये जो होती है ना, ये वाली वैल्यूज़, ये कहलाती है पीक वैल्यू, और ये भी क्या कहलाती है, peak value, but in opposite direction. इसे प्लस we not कहते हैं, इसे हम क्या कहते हैं, माइनस we not. ठीक है, और the sum that is positive peak value और ये negative peak value. Sum of positive peak value और negative peak value is called peak to peak value. ठीक है, sum of positive peak value and negative peak value is called peak to peak value of voltage. ठीक है, लेकिन जब एसी फ्लो कर रहा होता है तो हम एसी की पीक वैल्यू नहीं लेते। एसी की हम पीक वैल्यू को क्यों नहीं लेते? देखें, ये अगर पीक वैल्यू है प्लस we not और माइनस we not, तो एक साइकिल का जो सम एवरेज जो वोल्टेज होगा ना, एवरेज कैसे निकालते हैं, एक देखें एक वोल्टेज है प्लस we not, एक वोल्टेज है माइनस we not, तो एवरेज कैसे निकालते हैं, plus V naught minus V naught over two, तो ये क्या रहेगा, ज़ीरो। लेकिन आपको पता है कि जब एसी पास करता है तो उसका जो वोल्टेज होता है वो ज़ीरो नहीं होता। ठीक है, एक साइकिल का जो वोल्टेज होता है वो ज़ीरो नहीं होता। इसका मतलब है कि हम फिर पीक टू पीक वैल्यू नहीं लेते, बल्कि हम एक और वैल्यू लेते हैं जिसे हम क्या कहते हैं, root mean square value of voltage. ठीक है, तो हम वोल्टेज की कौन सी वैल्यू लेते हैं, करंट की कौन सी वैल्यू लेते हैं, root mean square value of voltage. अब देखें ये root mean square value of voltage क्या होती है। देखें फॉर एग्जांपल हमारे पास ये एक एसी साइकिल है, ठीक है, ये मैं ऊपर ड्रॉ कर देता हूँ। ये हमारे पास एक एसी साइकिल है, ठीक है। अच्छा जी, आपको पता है इस एक एसी साइकिल में ये कहलाती है पॉजिटिव पीक वैल्यू पॉजिटिव पी नॉट और ये कहला, कहलाता है माइनस वी नॉट ठीक है? ये पॉजिटिव we not और ये क्या होता है? नेगेटिव वी नॉट यानी कि प्लस वी नॉट और माइनस वी नॉट ठीक है? अच्छा जी। अब देखें, अगर मैं इसका स्केयर लूँ, अगर मैं we not का स्केयर लूँ तो देखें ये हो जाएगा we not square. लेकिन जब मैं, आपको पता है कि जब हम नेगेटिव वैल्यू का स्केयर लेते हैं, जब हम नेगेटिव we not का स्केयर लें तो वो बन जाता है V positive V naught square, क्योंकि square of negative value is also positive. तो इसका फिर क्या होगा स्केयर देखें, ठीक है, तो ये हो जाएगा we not square, यानी कि माइनस we not का स्केयर क्या होगा, प्लस we not square, ठीक है। तो ये तो हमने ले लिया स्केयर। देखें टॉपिक है रूट मीन स्केयर, स्केयर हम ले चुके हैं, ठीक है। अगेन ये स्केयर का ये बात समझ लें। देखें we not, ये जो we not है, we not का ये मैंने ले लिया we not का स्केयर। जब हमने स्केयर लिया तो जिस तरह टू का स्केयर क्या होता है, फोर होता है, तो वैल्यू यहाँ पर we not थी, स्केयर लिया तो क्या बन गया we not square. अब यहाँ पे है माइनस we not, तो जब मैं माइनस we not का स्केयर लूँगा तो ये बन जाएगा प्लस we not square, ठीक है। तो माइनस we not square बन गया प्लस we not square, ठीक है। अब हमने यानी कि यहाँ पर वोल्टेज था ज़ीरो और ये वोल्टेज कितना है we not square, ठीक है। तो मैंने मीन लेना है, मीन, ठीक है। तो देखें जो रूट मीन स्केयर, ये मैं लिखने लगा हूँ, रूट मीन स्केयर, स्केयर मैं ले चुका हूँ, मीन लेना है तो मीन कैसे लेते हैं आपको पता है, zero initial value plus final value divide by two, zero plus V naught square divide by two. ये मैं दो चीज़ें ले चुका हूँ, एक मैं रूट स्केयर भी ले चुका हूँ, मीन स्केयर, और ये है रूट, ये मैंने ले लिया रूट। तो बेटा ये हमारे पास root mean square value of voltage, ठीक है। देखें पहले रूट मीन स्केयर, सबसे पहले ये ज़ीरो था, ये प्लस we not मैंने स्केयर लिया तो क्या बन गया we not square, ठीक है, स्केयर हो गया। मीन कैसे लेते हैं, देखिए यहाँ पर वोल्टेज ज़ीरो, यहाँ पर वोल्टेज we not square, तो मीन कैसे लेते हैं, zero plus V naught square over two, mean के दोनों को ऐड करते हैं और टू पे क्या कर देते हैं, डिवाइड, ठीक है, zero plus V naught square over two, ठीक है। तो हमने क्या ले लिया, zero plus V naught square over two, हमने मीन भी ले लिया और स्केयर भी ले लिया और ये रूट भी ले लिया, स्केयर रूट भी ले लिया हमने, ठीक है। तो ये कहलाती है हमारे पास root mean square value of voltage. Zero plus V naught square over two is called root mean square value of voltage, ठीक है।
अच्छा जी, तो बेटा ये तो हमारे पास होगी root mean square value of voltage. अब आपको पता है zero plus V naught square over two क्या बनेगा, you know ये बन जाएगा V naught square over two का स्क्वायर रूट। अब वी का, वी नॉट का स्क्वायर रूट क्या होगा, हाँ जी वी नॉट स्क्वायर रूट। अब मैं इसको इरेज कर देता हूँ, तो V R M S is equal to, हाँ जी यहाँ पे वी आर एम एस, जब we not का स्क्वायर लेंगे तो वो बनेगा V naught over two square root, ठीक है, यानी कि वी आर एम एस की वैल्यू आ जाती है V naught over two square root. अब देखें टू का स्क्वायर रूट लें जिसके साथ कुछ ना वन होता है, तो one divide by square root two ये आ जाता है zero point seven V naught. इस तरह रूट मीन स्क्वायर करंट भी क्या रहेगा zero point seven I naught, ठीक है। तो ये हमारे पास वैल्यू आ जाती है root mean square value of voltage and root mean square value of current, ठीक है। तो दोबारा मैं रिपीट कर देता हूँ, जिस तरह आपने ग्राफ तो आपने देख लिया। सबसे पहले हम क्या लेते हैं, ज़ीरो यानी कि हम स्केयर लेते हैं। आपको पता है ऐसी के दो साइकिल होते हैं, एक पॉजिटिव साइकिल और एक negative cycle. Positive cycle V naught square, negative minus V naught square over क्या बन जाता है, टू बन जाता है। तो zero plus V naught square over two, ठीक है जी। रूट ले लिया तो V naught square over two और वी नॉट स्केयर का स्केयर रूट क्या होता है, देखें V naught over two square root. अब देखें टू स्केयर जिसके साथ कुछ ना वन होता है तो वन को जब हम डिवाइड करते हैं टू स्केयर रूट पर, आंसर आ जाता है zero point seven V naught. तो इसका मतलब है कि root mean square value voltage क्या होता है, zero point seven V naught. इसी तरह root mean square value, root mean square value of current क्या होता है, zero point seven I naught, ठीक है। तो ये था जी हमारा topic root mean square value of voltage. इसका मतलब है कि हम वोल्टेज की कौन सी वैल्यू लेते हैं, पीक वैल्यू नहीं लेते, पीक टू पीक वैल्यू नहीं लेते, इंस्टेंटेनियस वैल्यू। अच्छा इंस्टेंटेनियस वैल्यू भी मैं आपको थोड़ा सा ये ज़रा बता देता हूँ कि इंस्टेंटेनियस वैल्यू वोल्टेज क्या होती है। देखें plus V naught minus V naught, zero और प्लस वी नॉट के बिटवीन जो वैल्यू होती है ये कहलाती है इंस्टेंटेनियस वैल्यू ऑफ वोल्टेज। ये क्या कहलाती है, इंस्टेंटेनियस वैल्यू ऑफ वोल्टेज, ठीक है। Zero value plus V naught और इसके बिटवीन जो वैल्यू होती है वो क्या कहलाती है, instantaneous value of voltage. Okay students, तो ये था हमारा आज का topic root mean square value of voltage and root mean square value of current, ठीक है। तो इसको आप अच्छी तरह प्रिपेयर करें, इंशाल्लाह इसे नेक्स्ट हम अपने नेक्स्ट लेक्चर में पढ़ेंगे। ओके स्टूडेंट्स, अल्लाह हाफिज़।